हेलो स्टूडेंट्स, कक्षा नाइन्थ विषय सामाजिक विज्ञान पाठ पंद्रहवा जल परिवाह। इसके अगले वीडियो के अंदर हमने किसके बारे में, गंगा नदी तंत्र के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। इसके अंदर हमने गंगा नदी कहाँ से निकलती है उसके बारे में पढ़ा था, ठीक है, और उसको कौन कौन सी सहायक नदियाँ मिलती है उसके बारे में भी जानकारी प्राप्त की थी। तो यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर तुम लोग एक फिगर देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से गंगा नदी निकलती है। कौन सा विस्तार है? हिमालय का कौन सा विस्तार है? गौमुख या तो फिर गंगोत्री। फिर उसके पश्चात ये गंगा नदी का प्रवाह है, ठीक है। यहाँ से ये पश्चिम बंगाल में गया, अरे बांग्लादेश में, और ये दूसरा पश्चिम बंगाल के अंदर प्रवेश करता है। तो यहाँ पर देख सकते हो कि ये है घाघरा, घाघरा, ये गंडक और ये कोसी, ये तीनों नेपाल की नदियाँ हैं जो यहाँ पर गंगा नदी को मिलती है, ठीक है। उसके पश्चात यमुना, तो यमुना इसके पास में से निकलती है और कहाँ पर प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद के अंदर गंगा को मिल जाती है। उसके पश्चात ये बेतवा नदी, यहाँ भोपाल में से बेतवा नदी यमुना को मिलती है। अमरकंटक में से निकलती सोन गंगा को। उसके पश्चात दामोदर भी कहाँ पर मिलती है? गंगा को मिलती है, ठीक है। तो ये हो गया गंगा नदी के बारे में जानकारी। गंगा नदी को सहायक नदियाँ सहायक नदियाँ कौन कौन सी है? घाघरा, गंडक, कोसी, यमुना। उसके पश्चात सोन, दामोदर और बेतवा, यह नदियाँ इसको मिलती है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। गंगा नदी की लंबाई कितनी है? 2500 किलोमीटर है, इसको याद रखना। और उसके पश्चात गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? पद्मा के नाम से। और गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र दोनों के संयुक्त प्रवाह को मेघना के नाम से जाना जाता है, इसको भी याद रखना। और गंगा और ब्रह्मपुत्र द्वारा नदी द्वारा निर्मित डेल्टा प्रदेश को सुंदरबन कहा जाता है। तो इतना हमने अगले वीडियो के अंदर पढ़ा था। अब वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तो ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में मानसरोवर के पूर्वी की ओर से तथा सिंधु और सतलज के मूल के निकट से निकलती है। ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ से? तिब्बत के मानसरोवर से पूर्व की ओर से तथा सिंधु और सतलज नदी के मूल के निकट से निकलती है। और इसकी प्रवाह की लंबाई का अधिकांश भाग भारत के बाहर है। और ब्रह्मपुत्र नदी का अधिकांश भाग कहाँ पर है? भारत के बाहर, क्योंकि ज़्यादातर ब्रह्मपुत्र नदी का पानी कहाँ से बहता है? चीन में से। और उसके पश्चात थोड़ा सा हिस्सा भारत के पूर्वी भागों के अंदर प्रवेश करता है, फिर उसमें से वापस बांग्लादेश को मिलता है और फिर बंगाल की खाड़ी को मिल जाता है।
यह नदी हिमालय श्रेणी के समांतर पूर्व में बहती है। नामचा बरवा शिखर के पास यू आकार में मुड़कर भारत के अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है। उसके पश्चात ये नदी हिमालय की जो पर्वतीय श्रेणियाँ है उसके समांतर ही बहती है और जो नामचा बरवा नाम का जो शिखर है, जहाँ से यू आकार में मुड़कर भारत के कौन से राज्य के अंदर, अरुणाचल प्रदेश के अंदर प्रवेश करती है, यहाँ वह दिहांग नाम से पहचानी जाती है। और अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से जाना जाता है? दिहांग के नाम से जाना जाता है। दिहांग, लोहित और केनुला आदि सहायक नदियां मिलकर असम में ब्रह्मपुत्र के नाम से पहचानी जाती है। और ये दिहांग, लोहित और केनुआ आदि सहायक नदी आगे बढ़ती है तो दूसरे राज्य भारत का जिसका नाम है असम, वहाँ पर उसको ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है। इतना जानिए, ब्रह्मपुत्र नदी एकमात्र पुरुषवाचक नाम वाली नदी है जिसकी लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है। ब्रह्मपुत्र एक ऐसी नदी है जिसका नाम पुरुषवाचक है। बाकी सारी नदियों के नाम देखोगे तो स्त्रियों के नाम जैसे ही है। ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में तशांगपो यानी कि शांगपो और बांग्लादेश में जमुना कहा जाता है। ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में क्या कहा, कौन से नाम से जाना जाता है? तशांगपो और बांग्लादेश में उसको जमुना कहते हैं। ब्रह्मपुत्र के समग्र प्रवाह में माजुली नामक एक नदीय द्वीप है जो विश्व में सबसे बड़ा है। ब्रह्मपुत्र के समग्र प्रवाह में माजुली नाम का एक नदीय द्वीप है जो विश्व के सारे नदीय द्वीपों में सबसे बड़ा है। उसके अलावा नीचे एक लाइन लिखी है, तिब्बत में इस नदी में काप का अनुपात बहुत कम है। भारत में यह नदी अधिक वर्षा वाले प्रदेशों से गुजरती है। भारत में ये अधिक अरुणाचल प्रदेश और असम भारत के ऐसे दो विस्तार है जहाँ पर सबसे अधिक वर्षा होती है, इसलिए यहाँ से जल भंडार और काप की मात्रा में वृद्धि होती है। असम में कई सहायक नदी ऐसे मिलती है। इस तरह ब्रह्मपुत्र नदी गुम्फित स्वरूप में बहती है। गुम्फित यानी कि बहुत से नदियाँ मिलते हो, गुम्फित यानी कि जैसे कि कोई आ, दूरी का गुचड़ा हो, ठीक है, गुच ऐसे गुचड़ा हो जाता है, फिर उसको कई सारी दूरियाँ उसमें मिल जाती है, फिर उसको सुलझाते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? गुम्फित स्वरूप कहते हैं। प्रतिवर्ष वर्षा ऋतु में इस नदी के जलभंडार में अत्यधिक मात्रा में वृद्धि होती है। परिणाम स्वरूप असम और बांग्लादेश में बार बार बाढ़ आने से भारी विनाश होता है। और प्रतिवर्ष वर्षा ऋतु में इस नदी के जलभंडार में अत्यधिक मात्रा में वृद्धि होती है, जिसकी वजह से असम और बांग्लादेश में बार बार बाढ़ आती है। उत्तरी भारत की दूसरी नदियों की अपेक्षा इन नदी में विरोधाभास देखने को मिलता है। असम में वर्षा ऋतु के समय पड़ने वाली बरसात के कारण यहाँ निक्षेपण अधिक होता है।
इस नदी में रेत की मात्रा बढ़ने से उसकी सतह ऊँची होती रहती है, जिससे इस नदी के प्रवाह में बार बार मार्ग परिवर्तन होता रहता है। और इस नदी के प्रवाह के अंदर रेत का प्रमाण अधिक होता है, इसलिए इसकी सतह क्या होती है, बढ़ती रहती है, जिसकी वजह से इसके नदी के प्रवाह को बार बार परिवर्तित होना पड़ता है। तो ये हो गया इसके बारे में, ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में जानकारी। एक बार वीडियो को रिवाइंड करना, कुछ जो इम्पोर्टेंट आप लोगों को लगे, उस जो जो मैंने छोटे छोटे प्रश्न बोले उसको नोट करते जाना। एग्जाम के अंदर विकल्पों के अंदर भी आ सकते हैं। इसके अलावा कौन सी नदी कहाँ से नहीं निकलती है और कहाँ को मिलती है, कौन कौन सी उसकी सहायक नदियाँ हैं, उसको भी ध्यान से सुनना, पढ़ना और लिखना। आशा रखता हूँ कि वीडियो के अंदर समझ में आया होगा। Thank you.